Hello guys! कैसे आप सब आज मैं बनाने चारी हूं पतेटो कृपशी कृपशी क्रिस्पी प्रेटो बैस अब इसको बराने के लिए मैं करती हूं पहले थोड़ा सा पानी गरं करती हूं गाइस मैं थोड़ा-स पानी उबाल गया हूं यह पानी की सले उबाला है उसका रिजन है जब तब तक पानी बॉल हो जाएगा इसलिए थाड़ा फास्ट काम करने के लिए अब चलते हैं अलू काटने पहली बाद बना रहे हो पतानी कैसे बनेंगे थोड़े ही अलू लिया है चार अलू लिया है पानी ताकि इनको सासत वह सभी कर सको अलू को तो कि देखा इस मैंने को कर रहा है अब दोने सिफ छिलके इनको रख रही हूं गाज यह मेरे कटी है इनको सिफ इस तरह के से काट कर के इस तरह के से कट कर एंको अच्छे से वोस करेंगे तो यह ऐसे सज़्या लगणा की से लिए लगणा क्या सारे पीस को काट सारे और पिट्टाटो का मुकट करेंगे गट करने बाद इनको वोज करेंगे इस देखिए मेरे अलोई अच्छे से दोड़के वोज कर लिए इस देखिए और इधर मेरा पानी भी बोईल हो गया है इससे हमारा जल्दी काम हुआ है अब इन आलोई को इसके अंदर बॉल करेंगे यह बॉल सिफ तीन से चाह मिनिट के बीच करना है और इनको ज्यादा उबालना नहीं है हलके अलगा कच्छापन रहने देना है जब तक हमारे इनको सारे आपक अच्छी सारे बॉल करने कंदर रहती हूं मीडियम फिलेम पे तक ज्यादा ओ फिलेम तेज के बाद इसको फिर हम चेक करेंगे गाइज चार मिनिट होएं भी इनको बॉल होते हुए अब इनको निकाल के देख देख दो कि बॉल हुआ है या कुछ टैम और लगेगा तो मैंने एक आलो को निकाल के ऐसे हम इसमें ऐसे नाइपर आने देखिए इसली जा रहा है और हो अजयाता कच्च्छी जज़ बिनिया और हो ज 안도 अब में इनका पानी को निकालने पाताले है जा लेगे आपड वस्ते हैं आप चार में था सकते हैं można पेसकते हैं अब मैंनों को ग्ला एकसा डाल को टो म्त हैसे क्या नाइव unique ठीस दोन को मिक्स में या चोपर में या गलाइंड गलाइडर जो भी आप यूज करते हैं उसमें यूज करके इंक अच्छे से मिक्स करेंगे लुज है आज तू अटल से गलाइंड कर दी किया है यह जादा तकी जादा भी जडसे इसमें आटा भी निल्किल है और थोड़े दी है जादा भी अटा बहुती है और तो देख जड़े में बई तरफ पाहिक और अब मैं कर वह एक तरफ बलाइंट गरे का ताकि तब तक में इसको पेस्ट को थाहर लोगे ना तब तक मिल अपरत्रो जो भी आफ भूर्चुम जो भी आफ दadomo वाबहि इसकर सकते हैं तो जब तक में आफ नकर गरम हो रहे तब तक मैं अपना पेश्ट थो अपने स्वादूसर अपने नमक जितना मेज़ी सब्सक्राइब तो मैंने दो छोड़ छोटी चमच इसमें नमग डाला है थोड़ा हमारे थोड़ा आम चूर ज्यादा खुछ वकाती सब्जी में तो मैंने थोड़ा आम चूर और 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 ऑर्गैनिक मिर्च वगरा थोड़ा यूज करिया है आप चाहे तो सिंपल नमक से ही बुना सकते हैं मै अब चाहे तो इसमें और ररोड पावडर या मैधा यूज कर सकते तो मैंने इसमें सिंपल चावल का आटा sudah को मिकसे पीस लिये उसार्ट però यूज कि लिए हैं एस में अब इसको 14% दो चमच मैं इसमें चावल गाटे लाला है अब मैं एश्में यह थोड़ा हाथ में तेल यह लगाके अच्छी से से मिंक्स करके तो ने लागते हैं तरहने थोड़ा और चाहनों का पावडर मिला है इसम जाहरा यह mix में दर ही चाहनों आक भी देखुंग और आप दिल शेए हैऊ बना सकते हो अगर चाहिज तो उसको गोल्स चर्कर में बना सकते हो इस तरीके से या फिर आप दिल शेप में बना सकते इसको आप चाहे तो जोब देशों को देशा से नहीं लगारा है जो आपको इस्टेबल लगे कशकुछ लगा जाए मैं तो लग रहा है दिल लग रहा है ना तो अब मैं इसको ऐसे सारे से दिल में या फिर सेरकल या स्लाइडर में बना के रख देते हूं तक के लिए रेड़ी जब तक मेरा ओयल भी गरम हो जाएगा तो इसलिए मैं इसको जब फ्रीज में और दोने या इनको दिल नहीं बनाया समयाल है और बेंसे इसलिए थो इसको Electric ludzie इसको फ्रीज में रख सकते हैं अच्छी से पन्य उते हैं जो बटन होता है लग क्या बोलते हैं उनको माइंड से वह भी अट गया तो उस पन्य में डालके आप इसको सेफ कर सकते हैं तीन मेने तक रख सकते हैं और जाहिए तो आप हैंट वहने तेल गरम किया था मेडियम आज में वह ज्यादा गरम नहीं हो चाहिए थियान रहे हैं मेडियम आज पर आप इसको ऐसे तरफ सकते हैं तो यह फ्रीजने पाफिक दिन तप रख सकते हैं तो जब चाहें इसके तरफ्या प्रेश कर सकते हैं जो कि कुछी मिंटों में दलके प्यार हो जाते हैं और साथी एक चीजों आप केक डाय में चितन आए इतने ही आप एक साथ डाल सकते हैं और मैं इनको तलने के बाद थोड़ा पलड़ते रहना चाहिए ताकि पर लिचयंद भास हाई जमा से सीख जाए जब तक यह हमारे सीखेंगे फिमाप को तल पे दिखा तो यह कैसे लगने पलने के बाद यह मेरे लेडी हो चुके है इक रिच्पी और आप इस के चटने के साथ या हरी के साथ या की चल किसान कैचप के साथ जैसे मज़ेश टेस्ट कर सकते हैं यह विलकुल ही सोफ्ट है देख्याए खुलते दिखरते हैं देखे गाइस यह ब्लकुल क्रिस्पी है विलकुल सॉफ्ट भी है अंदर से ना भूले और मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाए